इम्रान परताब गड़ी दन्यवाद सभापती महोदे आपने मुझे आम बजट पर बोलने का मुख्या दिया सर माई टाइम नी पॉज माई टाइम सर इम्रान परताब गड़ी कहा गया है थोड़ा सा इसकी जांच कराओ यहां परमोद परताब गड़ी भी बैसे इसकी जड़ें बहुत गहरी गई है मैं रोज देखता हूं यह जड़ें गहरी होती जाती है इम्रान परताब गड़ी दन्यवाद सभापती मोहदें 83 मिनिट 71 बार थप थपाई गई मेज 14,417 शब्दों का बजट भाशन और उस बजट में अपने लिए राहत तलाशती मिडल क्लास की हैरत जड़ा आखें सभापती मोहदें मेरे हाथों में जो दस्तावेज है दरसल ये देश के किसानों, घरीबों, मजदूरों की उमीदों का इसमारक है ऐसा लग रहा है जैसे बित्मंत्री महोदिया ने बजट नहीं तयार किया है बलकि प्रधान मंत्री जी की मन की बात का संकलन तयार किया है तूटा हुआ लशकर का भरम देख रहे हैं और जिल्ले इलाही के करम देख रहे हैं ताकत का नशा अकल पे हावी है तुम्हारी तुम देख न पाओगे जो हम देख रहे हैं वित्तमंत्री महोदिया ने इस बजट में महंगाई पर सिर्फ दस शब्द बोला है सभापती महोद है मेरा टाइम पौस करें और बार-बार इंट्रैप्ट करने को या तो मना करें सभापती महोद है वित्तमंत्री महोदिया ने इस बजट में महंगाई पर सिर्फ दस शब्द बोले हैं जिस देश में टमाटर सो रुपए किलो बिक रहा हैं उस देश की बित्मंत्री के पास बजट में महंगाई पर बोलने के लिए सिर्फ दस शब्द है डीजल, पेट्रोल, आटा, चावल, डाल, सबजी की महंगाई का तो कोई जिक्र ही नहीं सावन चल रहा है तो प्याज और लहसुन का दाम पूछना तो शायद पाप होगा मैंने तो ये भी सुना है के बित्मंत्री जी जो चीज खुद नहीं खाती हैं उसके दाम से उनका कोई लेना देना नहीं होता लेकिन इस बार बजट पेश करने के लिए पारलियामेंट आने से पहले बित्मंत्री जी ने दही और चीनी खाई थी अब तो उनसे ये पूछा जाही सकता है कि उन्हें दही दूध और चीनी का रेट तो इन दिनों पता ही होगा क्या उसे सस्ता करवाएंगी या नहीं सस्ता करवाएंगी अगर पता है तो कृपिया सस्ता करवाईए क्योंकि इसी चीनी ने अमेठी में एक मंत्री महोदया का राजनेतिक कैरियर कड़वा कर दिया सवापती महोदय अपने शीश महलों में बैठे हुए सरकार के सांसद और मंत्री कह रहे हैं कि महंगाई कम हो रही है संसत की कैंटीन से बाहर निकल करके एक चाय का कप खरी दिये तब समझ में आएगा कि महंगाई कम हो रही है या बढ़ रही है किसी एक दिन अपनी किसी मजदूर की तरह अपनी दिन भर की दिहारी ले करके बाजार जाईए और अपने बच्चों के लिए राशन खरी दिये तब पता चलेगा कि महंगाई कम हो रही है या नहीं हो रही है यहाँ बैठ करके बड़ी-बड़ी बातें करना आसान है सरकार, Electoral Bond खरीदने वालों के नाम चुपाने वाली सरकार इन दिनों आम के ठेला लगाने वालों के नाम जानना चाहती है मुझे तो होटलों, ढाबों या आम के ठेलों पर नेम प्लेट लगवाने वालों से पूछना है कि कभी खून की बोतल पर देखा है किसी का नाम लिखा हुआ मुझे पूछना है कि क्या कोरोना के दौरान अपनी उखड़ती वी सांसों के लिए आकसीजन तलाशने वाले किसी इनसान ने आकसीजन लाने वाले किसी इनसान से पूछा था मुझे पूछना है कि लावारिश लासों के लिए कुरोना में कांगा देने वाले चिताओं के लिए लकडियां सजाने वाले किसी इंसान से पूछा गया था उसका नाम उसका मजभ लेकिन इन दिनों पूछा जा रहा है सभापती महोदे अफसोस देश के प्रधान मंत्री जी ने कभी न तूटने वाली चुप्पी ओढ़ ली है सभापती महोदे जनता ने 63 सीटें कम क्या कर दी ये सरकार तो अमरित काल का नाम लेना ही भूल गई ये भूल गई है अमरित काल को ये भूल गई है मनरेगा को ये भूल गई है मौला नाजाद नेशनल फेलोशिप को ये भूल गई है मनीपूर को ये भूल गई है महरास्टा को मुझे गर्व है कि मैं राज्य सभा में महरास्टा का प्रत्निधित तो करता हूँ महरास्टा जो देश की आर्थिक राजधानी है जो टोटल कॉर्पोरेट टेक्स का 40% इंकम टेक्स का 32% और GST का 20% इस देश को देता है उस महरास्टा के लिए इस बजट में एक शब्द नहीं है सभापती महोदे आखिर महरास्टा से किस बाद का पतला लेने पर उतर आए अब तो शायद उन्हें याद भी नहों यवतमाल का वो दाभडी गाउं जहां 20 मार्च 2014 को वो किसानों के साथ चाय पर चर्चा करने गए थे और उनकी किसमत बदलने के सपने दिखाये थे उसी यवतमाल में पिछले 6 महीने में 132 किसानों ने आत्महत्या की है सभापती महोदे महरास्टरा में हर महीने 209 किसान आत्महत्या कर रहे है राज्य सरकार द्वारा सौपा गया आकड़ा बताता है कि एक जनवरी से 31 माई के बीच 1046 किसानों ने आत्महत्या की है लेकिन अपसोस इस बजेट में महरास्टरा के किसानों के लिए कुछ भी नहीं है किसानों से चिडी हुई सरकार ने बजट में किसानों के MSP की legal guarantee नहीं दी लेकिन याद रखिएगा जो किसान का नहीं वो हिंदुस्तान का नहीं सभापती महोदे मुझे बित्मंत्री जी से पूछना है कि वो जो कुछ साल पहले सोई स्मार्ट सिटी बनाने का ढोल पीटा गया था सुना है उस ढोल में पानी भर गया है इसलिए आपने उसका नाम बदल करके सिटीज आप ग्रोथ हपस रख दिया है अच्छा है नाम बदलने का खेल खेलते रही है आपकी कई सरकारें तो इसी वज़ा से चल रही है इस सरकार को पढ़े लिखे लोगों से दिक्कत है सभापती महोदे इसलिए इस सरकार ने UGC का बजट 6-6% कम कर दिया है वारी सरकार सभापती महोदे मैं बित्त मंत्री जी के संग्यान में लाना चाहता हूँ कि किशन गंज में AMU सेंटर के पास 224 एकड़ जमीन है UPS सरकार ने सोनिया गांधी जी की अगुआई में 136 करोण रूपए AMU किशन गंज सेंटर के लिए शक्षन किये थे लेकिन आपकी सरकार ने पिछले 10 साल में उस 136 करोण में से सिर्फ 10 करोण रूपए रिलीज किया है डेड़ करोण की आबादी वाला सीमानचल बहतर सिच्छा के लिए उस संटर की बाट जो हो रहा है मेरा आप से सवाल है कि इस संटर का बाकी पैसा आप कब रिलीज करेंगे मुझे उम्मीद है बित्तमंत्री महोदिया जबाब जरूर देंगी सिमानचल उसी बिहार में आता है जिसकी बैसाखी के सहरे आपकी सरकार चल रही है वहां के लोगों को एम्स की जरूरत है महाननदा और कोसी से होने वाली बाढ़ की तबाही को रोकने के लिए बांद बनाईए सिमानचल के साथ सोतेला विवहार बंद करिए एकोनॉमिक कोरिडोर बनाने से किसी राज्य का विकास नहीं होगा विकास होगा स्वास्त और सिक्षा के बुनियादी मुद्दों के लिए बजट देने पर सभापती महोदे एक तरफ तो इस बजट में पी-म आवास योजना के तहत तीन करोन अतरिक्त मकान देने की घोंशडा है और दूसरी तरफ लखनव के अकपर नगर में बारा सो असी वो मकान है जिने रीवर फ्रंट बनाने के नाम पे बुल्डोजर से जमी दोस कर दिया गया सभापती महोदे लोग चीखते रहे बच्चे भी लगते रहे वसुधयो कुटुमबकम का नारा लगाने वाली सरकार इंसानों के घरों दे उजाल कर जश्ट मना रही है सभापती महोदे मेरा बहुत भावकता के साथ देश के प्रधान मंत्री से सवाल है के इन उजडते हुए मकानों और बेगार होते हुए घरों को देख करके आपको नीन कैसे आती है आप सो कैसे पाते हैं मेरा सवाल है इस देश के प्रधान मंत्री से या तो लोगों के घरोंदे उजारना बंद करिए या फिन करोणों मकान बनाने की जूटी घोशनाएं करना बंद करिए ये बजट जूट का पुलिंदा है ये बजट आपके पिछले साल के बजट का कट कॉपी पेस्ट है ये बजट हमारे चुनावी घोशना पत्र की नकल करने की एक बैमान कोशिश है लेकिन कहावत है ना कि नकल के लिए अकल चाहिए मेरे हाथ में एक तरफ न्याए पत्र है जो हमारा है और दूसरी तरफ अन्याए पत्र है जो आपका है इस सरकार को आलोचना सुनने की आदत नहीं है सभापती महोदे जब आप इनसे सवाल पूछिए तो ये कहते हैं कि आप बताईए 70 साल में आपने क्या किया है मैं तो इस सदल में कहना चाहता हूँ सभापती महोदे कि हमसे 70 साल का हिसाब मांगने वालों जो सरकार अपना चलाया हुआ 2000 का नोट 7 साल नहीं चला सकी वो हमसे 70 साल का हिसाब मांगती है सभापती महोदे मैं अंत में आप से ये कहना चाहता हूँ ये बजट बैसाखी पर तिकीवी सरकार का कुर्सी बचाओ बजट है इस बजट में रज्जों के साथ, किसानों के साथ, नोज़मानों के साथ, महिलाओं के साथ, देश के मिडिल क्लास के साथ अन्याय किया गया है और इस अन्याय का खामियाजा आपको महरास्टा, हर्याना और जारखंड के चुनाओं में भुगतना पड़ेगा सभापती महोदे इस सरकार ने नोट बंदी लगा कर देश की आम जनता की पूजी चीन लिए पेपर लीक करवा करके युवाओं की आखों से नौकरी के सपने चीन लिए अगनी वीर लाकर देश के जवानों की उमीदें चीन लिए बुलडोजर लगा कर लोगों के आशियाने चीन लिए महंगाई लाकर देश की जनता की थाली से निवाले चीन लिए और नारा लगाया कि हम तो सेवक हैं 18-18 घंटे काम करते हैं इन्हीं लोगों के लिए किसी ने शेर कहा है कि जो सच और जूट में दूरी है व हम भी मजबूरी समझते हैं वो अपना हक समझते हैं निवाला चीन लेने को डकैती को बहुत से लोग मजदूरी समझते हैं हमें पता है कि कैसी मजदूरी की जा रही है सभापती महोदे मैं यहां खड़ा हो करके अंत में आपसे कहना चाहता हूं कि इस बजट में तमाम महरास्टरा के लिए कुछ नहीं रखा गया है महरास्टरा बार से जूच रहा है पानी परचने से वहां पंद्रा सव से जादा लोग मारे गए हैं उस शहर को उस राज्ज को चार हजार करोन के पैकेज की जरूरत है ताकि जो फसले बरबाद हुई हैं लोगों को राहत दी जा सकी लेकिन अफसोस इस बजट में महरास्टरा के लिए ऐसा कुछ भी नहीं है मैं आखीर में ये कहना चाहता हूँ कि पिछले साथ दिन से इस बजट का बड़ा धिडोरा पीटा जा रहा है इसे महान बताया जा रहा है लेकिन कौन महान बता रहा है सत्ता पक्ष के तारीफ किसने की बिटिया की महतारी ने यानि की प्रशंसा किसने की माने तो इस बजट की तारीफ सत्ता पक्ष करे तो करेगा ही लेकिन विपक्ष के एक भी सांसत से आप पूछिए कि क्या उसके राज्य को कुछ मिला है तो वह ये कहेगा कि नहीं कुछ भी नहीं मिला है बहुत बहुत धन्यवाद सभापती महोदय